नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह और आप देख रहे हैं civil engineering support. दोस्तों, मैं आज एक साइट पे आया हूं और आपको आज दिखाने वाला हूं कि आपका अगर छत ढलने वाला है, आप अगर छत ढलवाने वाले हैं तो उसमें कवर ब्लॉक जो क्लियर कवर होता है दोस्तों, देना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये है कवर ब्लॉक। इसमें आप 20 और 25 लिखा हुआ देख रहे हैं, ये एम एम में है, ठीक है। ये स्पेस है कि मान लीजिए कि आप अगर 20 एम एम वाले में सेट करते हैं तो इसका कहने का मतलब है कि आपका जो रेनफोर्समेंट है, आपका जो स्टील बार है, उसके 20 एम एम नीचे दोस्तों जगह बच जाएगी कंक्रीट के लिए। दोस्तों सबसे पहले जान लेते हैं कि इसको क्यों देते हैं, कितना ज़रूरी है या फिर इसके क्या फ़ायदे हैं, ये भी जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो कवर ब्लॉक का सबसे इंपॉर्टेंट जो काम है, जिस तरह से आप देख रहे हैं कवर ब्लॉक, ठीक है, ये ब्लॉक है और ये कवर प्रदान करता है। कवर कहने का मतलब है कि अगर मान लीजिए हमारा जो सरिया है वो नीचे से अगर हमारे ढलाई से दिखने लगे, एयर में एक्सपोज है, तो क्या होगा कि उसमें एयर लगेगा दोस्तों, और उसके एयर के कांटेक्ट में आने की वजह से क्या होगा कि जो हमारा स्टील बार है उसमें रस्ट लगेगा, धीरे धीरे रस्ट जो है वो कोरोजन में बदल जाएगा और हमारा पपड़ी दोस्तों स्टील बार से निकलना स्टार्ट होगा और वो बिल्कुल कमज़ोर हो जाएगा, इससे हमारा ढलाई गिर भी सकता है। तो इसलिए दोस्तों हम लोग कवर ब्लॉक का इस्तेमाल करते हैं। कवर ब्लॉक क्या करता है कि जो हमारा रेनफोर्समेंट है उसके नीचे, जैसे 20 एम एम पे सेट किए तो 20 एम एम, 25 एम एम पे सेट किए तो 25 एम एम। अब मैं आपको बता दूं कि हमारा जो ये छत की ढलाई है इसमें हम 20 एम एम का कवर ब्लॉक इस्तेमाल करेंगे, ठीक है। 20 एम एम का करने से हमें फ़ायदा ये होगा कि रेनफोर्समेंट के नीचे 20 एम एम का स्पेस मिलेगा और साथ ही साथ दोस्तों रेनफोर्समेंट के ऊपर तो दोस्तों अपना मर्जी पे है कि आप कितना ऊपर दोस्तों आप उसको ले जा सकते हैं, लगभग लगभग एक इंच हम उसके ऊपर भी ले जा सकते हैं। और हमारा जो क्रैंक बार है उसको मिला देंगे तो हमारा जो ढलाई है वो 5 से 6 इंच के बराबर हो जाएगा। जितना भी आपको करवाना है, मान लीजिए 5 इंच जनरली लोग जो है मोटाई रखते हैं अपने स्लैब की, तो आप उस चीज़ का ख्याल रख सकते हैं। इसमें 20 है, ठीक है, और 25 है। 20 एम एम दोस्तों मोर देन इनफ है slab casting के लिए। तो उम्मीद करता हूँ ये जो जानकारी मैंने आपको दी है, और एक जानकारी इसमें ऐड करता चलूँ मैं कि आपको जो स्लैब है उसमें दोस्तों आपको अगर कवर ब्लॉक इस्तेमाल करवाना है तो एक स्क्वायर मीटर पे एक कवर ब्लॉक आपको इस्तेमाल करना, मतलब कि एक जो कवर ब्लॉक रख दिए उसके चारों तरफ एक एक मीटर के बाद में दोस्तों फिर से एक कवर ब्लॉक आपको लगाना होगा। और ज़रूरी नहीं है कि एक मीटर स्क्वायर पे करके आप छोड़ सकते हैं, जहां भी लगे कि हमारा दोस्तों गैप जो रेनफोर्समेंट और हमारा जो शटरिंग है उसके बीच में गैप कम हो रहा है, मतलब कि जो हमारा रेनफोर्समेंट है वो शटरिंग से सट रहा है, वहाँ पे आप फिर से कवर ब्लॉक का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ध्यान देने वाली बात है दोस्तों, और इस चीज़ को अगर करते हैं तो आपका जो कास्टिंग होगा, आपका जो ढलाई होगा बहुत अच्छे तरीके से होगा, टेक्निकली साउंड होगा और आपका छत जो है वो लंबे समय तक टिका रहेगा। तो उम्मीद करता हूँ चीज़ें आपके समझ में आ गई होंगी। फिर मिलते हैं, नमस्कार, धन्यवाद दोस्तों।